Friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ ऐसी रेमेडी जो कच्चे दूध से फेस की थकान को कैसे दूर करे। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। ऑफिस में पूरा दिन काम करने के बाद हम लोग थक जाते हैं, जिससे चेहरे की थकान दिखाई देने लगते हैं। लेकिन इस फेस मास्क को चेहरे पर इस्तेमाल करने के बाद चेहरा फ्रेश दिखने लगता है। फ्रेंड्स, इसके लिए चाहिए एक साफ बर्तन। इसमें हमें दो चम्मच कच्चा दूध लेना है। कच्चा दूध हमारे स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। दूध एक क्लींजर का काम करता है। दूध में भरपूर मात्रा में विटामिन, मिनरल और प्रोटीन होने के कारण यह स्किन को फेयरनेस और हेल्दी बनाता है। मैं इसमें ऐड करूंगी aloe vera gel. Aloe vera gel में भरपूर मात्रा में विटामिन ई पाया जाता है, जो हमारे चेहरे से पिंपल और काले दाग धब्बों को रिमूव करता है और साथ ही चेहरे को सॉफ्ट एंड ब्राइट बनाता है। मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़ा सा शहद। शहद हमारे स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। यह स्किन को ग्लोइंग और ब्यूटीफुल बनाता है। अब सबको अच्छी तरह से मिलाकर पेस्ट तैयार कर लीजिए। इसका मास्क स्किन पर लगाने से तुरंत ही चेहरे पर चमक आ जाती है। इस मास्क से चेहरे की टैनिंग दूर होने लगती है। शहद, दूध और एलोवेरा का मास्क स्किन पर लगाने से अच्छी नींद लाने में मदद करता है। यह छाइयाँ, मुहासे, पिंपल और दाग धब्बों को जड़ से ख़त्म करता है। साथ ही बढ़ती उम्र की समस्या और झुर्रियों को जड़ से ख़त्म करता है। देखिए, पेस्ट तैयार हो गया है। अब मैं इसे कॉटन की हेल्प से मैं अपने हाथ पर अप्लाई करके दिखाती हूँ। आप अपने फेस और गर्दन पर अप्लाई कीजिए। अप्लाई करते समय हल्के हाथों से मसाज कीजिए, जिससे चेहरे की थकान दूर हो जाती है। अप्लाई करने के बाद इसे 10 से 15 मिनट तक ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। जब यह पूरी तरह ड्राई हो जाए तो उसे ठंडे पानी से धो लीजिए। इसका रेगुलर यूज करने से आपकी स्किन कोमल और चमकदार हो जाती है। इससे फेस पर हमेशा शाइनिंग बनी रहती है। तो ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहिए और आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल बटन है उसे ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you, bye bye.